Hello friends, welcome to my choice kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी और टेम्पटिंग सी समर स्पेशल आम की लौंजी, जो कि बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस लगती है। एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बना के देखिएगा। ये देखिए कितनी बढ़िया और टेम्पटिंग सी लग रही है ना, आ रहा है ना देख के मुंह में पानी। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं इस लौंजी की रेसिपी को। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने ली है कच्ची कैरी और इसे हमने धो के छील लेंगे और कट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने आंबी को कट कर लिया है। पीसेस आप अपने अकॉर्डिंगली छोटे बड़े कैसे भी आप रख सकते हैं। तो यहाँ पे आंबी सारी कट गई हैं। चलते हैं अब गैस की तरफ। तो यहाँ पे मैंने पैन में तेल चढ़ा दिया है और इसके अंदर अब मैं डालूंगी पंचफोड़न। आंबी का जो लौंजी है सभी बनाते हैं गर्मियों में, सबका अलग अलग तरीका होता है। एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, डेफिनेटली आपको पसंद आएगी। तो यहाँ पे पंचफोड़न मैंने डाल दिया है और इसको बस अच्छे से रोस्ट कर लेंगे ताकि जो हमारी कलौंजी और राई वगैरह है ये चटक जाए। और बहुत ही टेस्टी लगती है ये लौंजी। इसको आप पराठे के साथ, रोटी के साथ, राइस के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। और बस ये हमारे जो पंचफोड़न है चटक गए हैं। अब इसके अंदर जो हमने आंबी कट करके रखी थी वो ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने सारी आंबी कट करके ऐड कर दी है इसमें। और बस इसको 1 से 2 मिनट के लिए इसी पंचफोड़न के मसाले के साथ हम रोस्ट करेंगे ताकि जो हमारी आंबी है थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए और फ्राई हो जाए अच्छे से। तो यहाँ पे देखिए 1 से 2 मिनट मेरे को रोस्ट करते हुए इसको हो गए हैं। इसका हल्का कलर भी चेंज हो गया है और पहले से थोड़ी सॉफ्ट भी हो गई है। अब इसके अंदर हम कुछ स्पाइसेस डालेंगे। तो स्पाइसेस में मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच काला नमक और आधा चम्मच डाल रही हूँ नॉर्मल सॉल्ट। इसके साथ साथ डालूंगी 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे रंग बहुत अच्छा आएगा लेकिन तीखी नहीं होती है। और साथ ही थोड़ा सा कलर देने के लिए इसको मैं इसके अंदर डाल रही हूँ हल्दी पाउडर। और इसके अलावा मैं इसके अंदर कुछ भी नहीं डालूंगी और बस अच्छे से कर देंगे इसको हम मिक्स। और इसको आप देखिए मैं इसको हेल्दी वर्जन में बना रही हूँ, तो इसके लिए मैं ना तो चीनी का यूज़ कर रही हूँ ना मिश्री का यूज़ कर रही हूँ। मैं इसके अंदर जो गुड़ की हमारी शक्कर होती है वो यूज़ करूँगी। आप चाहें तो इसको चीनी से या फिर मिश्री के पाउडर से भी इसको बना सकते हैं, बट मैं यहाँ पे आज गुड़ की शक्कर से इसको बनाने जा रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मसालों को मिक्स कर दिया है। और अब मैं इसके अंदर ये आधा किलो आम भी थी तो मैं इसके अंदर 1 कटोरी जो गुड़ की शक्कर होती है वो ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने ऐड कर दी है और बस इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अपने आंबी के साथ। और इसके अंदर हम आधा कटोरी के करीब पानी डाल देंगे ताकि जो हमारा गुड़ है थोड़ा सा मेल्ट हो जाए और आंबी भी हमारी थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। हमें ज़्यादा पानी इसके अंदर नहीं डालना है। तो यहाँ पे मैंने आधा कटोरी पानी डाल दिया है और बस अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। और मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसको तब तक कुक करेंगे जब तक कि जो इसका पानी है ड्राई नहीं हो जाता। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मिक्स कर दिया है और हमारी आंबी भी पहले से देखिए सॉफ्ट हो गई है और पानी भी काफ़ी हद तक सूख गया है। बस इसको 1 से 2 मिनट और लगेगा और ये बिल्कुल ड्राई हो जाएगा। और यकीन मानिए गाइस, ये जो लौंजी है बहुत ही टेस्टी और टेम्पटिंग लगती है। तो यहाँ पे देखिए इसका जो पानी है सूख गया है, बस रेडी है हमारी आम की लौंजी। इसको सर्व करते हैं। ठंडा होने के बाद इसको आप एयर टाइट कंटेनर में रिजर्व करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होती 1 से 2 महीने तक। तो रेडी है हमारी आम की बहुत ही टेस्टी और टेम्पटिंग सी launji recipe. पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you, thanks for watching.